हम शिव माहदानी भोले नात की कथा सुनाते हैं सत्य कथा एक महादेव की आज बताते हैं भगतों आज बताते हैं हम सो मवर महवरत की महिमा गाके सुनाते हैं हम कथा सुनाते हैं ओं नम शिवाय बोलों नम शिवाय ओं सो मेश्वाय बोलों नम शिवाय सोमवार की कथा सुनात सुनो लगा कर ध्यात सबसे बड़े वर्दानी भोले शिवशंकर भगवां जो भी करता शिव की तपस्य होता वही निहार उसे फिक्र ना कोई चिंता रहता है खुशहार किसी नगर में रहता था एक धनिक तो परिवार शिवशंकर की भगती करता वो था साहोकार नियम से जाता था शिव मंदि सेख वसातों वार सोमवार के दिन रहता वो पूरे दिन निरहार साहोकार कि शिव भगती अब तोमह दिखाते हैं हम सोमवार महवरत की महिमा गा के सुनाते हैं ओम नमः शिवाय बोलो ओम नमः शिवाय ओम सोमेश्वराय बोलो ओम नमः शिवाय किसी नगर में एक साहुकार रहा करता था भद्तू वो साहुकार भगवान महादेव का परमभक्त था उसके घर में धन धान्य की कोई कमी नहीं थी कमी थी तो बस एक संतान के लिए पती पत्नी दिन रात रोते बिलगते रहते थी एक दिवस जब साहुकार शिव मंदिर में पूजा कर रहा था देवयोग से उसी दिन शिव पार्वती मंदिर में आई थे भतू पूजा करता महातेव की रोरो के साहू कार गंगा जल के बदले बह रही आँखों से जलधार पार्वती शिव से कहती है नात सुनो मेरी बात मुझसे देखे नहीं जा रहे इसके ये हाला पूत्र रत्न का वर दे करके करो इसे खुशहाल साहू कार है सबसे बड़ा पर पूत्र भिना कंगाल इसके भाग्य मैं सुनो पार्वती नहीं कोई संतान हसके बोले पार्वती से शिव शंकर भगवान सुनके सेट की आँखों से आसू बहते जाते हैं हम सुमवर मावथ की कता गा करके सुनाते हैं हम कता सुनाते हैं भोले नात की बात सुनकर मैया पार्वती कहती हैं हे स्वामी मैं कुछ नहीं जानती ये सादुकार आपका परंभक्त है तो इसके कस्ट दूर करने की जिम्मेदारी आपकी ही है भोले नात आप इसे संतान प्राप्ती का वर्दान दे दीजिए भोले नात भोले ठीक है गौरा मैं इसको पुत्र प्राप्ती का वर्दान देता हूँ परंतु उस बालक की आयू मात्र बारे वर्ष ही होगी बारा वर्ष के पश्चाद वो बालत मृत्यू को प्राप्त हो जाएगा ये सारी बातें साहुकार सुन रहा था मक्तो पूजा शिव की पूरी करके चला गया साहुकार लेकिन उसके मन में मचा था वारी हाहाकार किसी को उसने कुछ न बताया मंदिर वाली बात अपने कार्य को हो के मगन वो करता रहा चुप चाप नियम से वो शिव मंदिर जाता करता पूजा पात एक दिन सेठ से बोली से ठानी सुनो खुशी की बात बोले नाथ ने सुनली अपनी पल रागर्भ मिलाल पूत्र रत्न से हो जाएंगे हम भी माला माल साहुकार जिमन की अपनी कह नहीं पाते हैं भगतों कह नहीं पाते हैं हम सोमवार महबत की कता गा करके सुनाते हैं हम गाता गाते हैं ओम नम हर्षिवार बोलो ओम नम हर्षिवार ओम सोमेश्वार बोलो ओम नम हर्षिवार पत्नी की बात सुनकर सेठ ने कोई प्रतिक्रिया नहीं की बत्तों क्योंकि सेठ तो जानता था कि मेरे पुत्र की आयू मात्र बहरा वर्षि है कुछ महिनों के बाद वो दिन भी आ गया जब सेठानी ने एक सुन्दर से बालक को जन दिया सेठ ने कोई खुशी नहीं मनाई भक्तों पहले की तरह सामान ने रूप से अपना कारे करता रहा पुत्र जब बड़ा हो गया तो सेठ जी ने अपने साले को यानि अपने बच्चे के मामा को बुलवाया और कहा के तुम उसको लेकर काशी चले जाओ विद्या अध्यान के लिए रास्ते में हवन यग्य भंदारे करवाते हुए जाना जब शिक्षा पूरी हो जाए तो इसको लेकर वापस आजाना मामा भांजा चल दिये दोनों काशी जी की ओर फूल कमल का जैसे लगता वालक मधुर की शोर जहां करे विश्राम रात को करे यग्य और दान बंदारे करवाके करते द्रव्य वस्त्र खाहां चलते चलते गए वगोनों किसी नगर के पास ढलने वाली सांजती सोचा कर ले यही निवास एक सराय में ठहर गए वो करने लगे विश्राम किसमत अब उसकी करती है बगतों क्या क्या काम इसके आगे जो होता है वो बतलाते हैं भगतों वो बतलाते हैं हम सोमवार महवरत की कता गा करके सुनाते हैं हम गाता गाते हैं ओ नमः श्रिगार बोलो नमः श्रिगार उसी सराय के बगल के शामियाने में एक बारा ठहरी हुई थी भक्तों जो उस नगर के साहुकार की बेटी को ब्याने के लिए आई हुई की सब कुछ अच्छा चल रहा था बस दूला कुरूब और एक आख से गाना था उसी बात को लेकर दूले का बाब परिशान था कि यदि लड़की को मेरे लड़के का दोश पता चल गया तो वो अवश्य ही शादी से मना कर देगी तभी उसकी नजर सराए में सो रहे साहुकार के पुत्र पड़ पड़ी दूले का बाब लड़के के मामा के पास गया और बोला हे भाई मेरी लाज बचा लीजी लड़के का मामा हैरान परिशान दूले के बाब का मूँ देखता रह जाता है और उधर लड़के का बाब बोल रहा है के सिर्फ वार पूजा तक के लिए आपके बालक को दूला बना के ले जाना चाता हूँ इसके बदले में मुह मांगी दूला देने को भी तयार हूँ हाथ जोड कर हो के रुआसा वो दूले का बाब करे निवेदन मामा से उसके करते हुए विलाप आमी भर दी मामा ने उसके हो गया वो तयार दूला बन के उसका भाज़ा पहुचा पूजा द्वार चंद के जैसे चम के मुखडा लगता राज कुमार रेशम जोडा पूलों का सहरा लटक रही तलवार सुन्दर रूप देख दूले का मोहित हो गए लोग अब आगे क्या भगतों देखो कैसा है सैयोग इसके आगे क्या होता है अब बतलाते हैं भगतों तुम्हें बताते हैं हम सोमवार महवरत की कता गा करके सुनाते हैं हम गाथा गाते हैं ओं नम्हर्षिवार बोलों नम्हर्षिवार ओं सोमेश्वणार बोलों नम्हर्षिवार द्वार पूजा पर दूले को देखकर सभी मन्त्र मुग हो जाते द्वार पूजा के बाद विवा के रस्म होनी थी काने दूले के बाब को चिंता सता रही थी द्वार पूजा तो हो गई परंतु फेरों पर मेरे बेटे को देखकर सब क्या कहेंगे ससुराल वाले सब क्या सोचेंगे यह सोचकर वो साहुकार फिर से लड़के के मामा के पास जाता है और विंती करता है कि फेरे भी करवा दो बदले में जो चाहे ले लेना मामा फिर तयार हो जाता है बत्तों फेरे करवाने की खाति मामा हुआ तयार बना के दूला वेज दिया फिर अपना राज कुमार हो गई शादी फेरे हो गई काना छुपा रहा पोड के चादर काना था कोने में पड़ा रहा बोजन करके दूला दुलहन कोबर में जाते हैं दूला दूलन आपस में हस्ते बत्लाते हैं मीड आ गई दूलहन को जब दूला चला गया सारी बाते चुन रिप लिक कर वो तो चला गया वहां से मामा भान जा दोनों काशी आते हैं हम सोम बार महप्रत की कता गा करके सुनाते हैं हम गाता गाते हैं ओ नमः शिवाय बोलो नमः शिवाय ओ सोमेश्वराय बोलो नमः शिवाय सुभा सवेरे जब दुलहन सो कर उठती है भकतों तो अपने धुले को गायब पाती है अपनी चुन्नी पर देखती है सारी सच्चाई लिखी हुई थी कि मैं तुम्हारा पती नहीं तुम्हारा पती तो एक काणा है मैं तो सिर्फ फेरों तक के लिए तुम्हारा पती था अब मैं काशी जा रहा हूँ विद्या ग्रहन करने के लिए दुलहन सारी बात अपने पिता से बताती है उसका पिता बारातियों को क्रोध में भगा देता है भकतों काशी के गुरुकुल में विध्या रहेन करता है देव शास्त्र और बीज मंत्र का मंथन करता है उसका मामा करे भंडारे करे अन का दान विध्या अरजन करता हांजा भरे ज्यान की खान बारा साल हो गए पूरे उसके जीवन के पून हो चुके थे दिन सारे उसके जीवन के उठ गया सर में दर्द भयंक पीड सही ना जाए ऐसे गिरा धरा पेवाला नब्ज सास थम जाए पिंजरा खाली छोड के जो पंची उड़ जाते हैं हम सोमवार महावरत की कता गा करके सुनाते हैं हम कता सुनाते हैं बारे वर्ष की आयू पूर्ण होते ही बालक के मृत्यू हो जाती हैं बस्तुंग उसका मामा दहारे मार मार कर रो रहा है अब मैं किस मूँ से वापस जाओंगा अपनी बेहन को क्या उत्तर दूंगा और इधर देवयोक से उसी समय शिव पार्वती उधर से जा रहे थे भक्तों माता पार्वती की नजर मरे हुए बालक पर पड़ती है तो वो जान जाती है कि ये तो उसी साहुकार का पुत्र है जो भुले नात का परम भक्त है और ये बालक भुले नात के वरदान का ही फल है वो भुले नात से कहती है कि उस बालक को जीवित कर दीजिये प्राणाद भुले भुले पार्वती से ये है विधी का विधान नियम के है विपरीत अगर मैं लोटाओंगा प्रान पार्वती बोली कि दिया था आप नहीं बरदान जीवित कर दो इसको स्वामी बालक है नादान पार्वती की हटके आगे शिवशंकर गए हार जीवन दान उसे देने को हो गए वो तैयार बोले नाथ ने उस बालक को दे दिया जीवन दान उस बालक के मित शरीर में वापस आ गए प्रान उठके बैठ गया वो बालक सर के बताते हैं भगतों सर के बताते हैं हम सोमवार महावरत की कता गा करके सुनाते हैं हम गाता गाते हैं ओ नमर्षिवार बोलो नमर्षिवार ओ सोमेश्वरार बोलो नमर्षिवार वो बालक आखे खोलता है और उठकर बैठ जाता है भगतों यह देकर उसका मामा हैरान हो जाता है उसे भगवान भोले नात का चमतकार मानता है वो बालक पूछता है मामा श्री आप रो क्यो रहे हैं मामा कोई बहाना बनाकर उसकी बात को डाल देता है वक्तों और कहता है अब हम यहाँ पर नहीं रुकेंगे चलो वापस घर चलते हैं और उसी दिन दोनों अपने नगर की ओर भसान करते हैं चलते चलते पहुँच गए वो उसी नगर के पास जहां विवा हुआ था उसका सुकुमारी के साथ उसी सराए में आकर के वो फिर से रुकते हैं करसनान आदी फिर दोनों भोजन करते हैं उधर से गुजरी सेच की लड़की हुई बड़ी हैरान इनी से भ्याह हुआ था मेरा तुरंत गई पहचान सेच की सैनिक बुला के उनको कर में लाते हैं मामा भांजा को जम के सतकार कराते हैं देख पती को गुलहन के नेना शर्माते हैं हा नेना शर्माते हैं हम सोमवार महबत की कथा गा करके सुनाते हैं हम गाथा गाते हैं लड़के का मामा सारी बात साफ साफ बता देता है कि कैसे काने के बाप ने मेरे भांजे को एक राग का दूला बना के आपकी पुत्री से विवाध करवा गिया था सेठ ने कहा विधी का विधान कोई नहीं टाल सकता सो अब आपका भांजा ही मेरी पुत्री का पती है कुछ दिन वहाँ ठहरने के पशार अपनी पत्नी को लेकर अपने घर की तरफ चल पड़ते हैं सेठ ने बहुत सारा धन धान दास दासियां देकर अपनी पुत्री को विधा किया था पती पत्नी डोली पर सवा रहे और दास दासियां पीछे चल रहे हैं आईए अब जानते हैं कि साहुकार और उसकी पत्नी क्या कर रहे हैं साहुकार पत्नी संग दोनों छट पर जाते हैं पुत्र शोक में बैठ के दोनों नीर बहाते हैं बारह साल तो बुजर गए हैं मर गया हो गाला उसी सोच में उन दोनों का हाल हुआ बेहाँ उन दोनों ने सोच लिया तो दे देंगे हम कान हम भी अब ना रहेंगे जिन्दा जब न रही संतान अंतिम बार पकार रहे हम ए शंकर भगवान पूत्र वियोग में हम दोनों भी चले गवाने जान छोड के धरती हम दोनों अब स्वर्ग को जाते हैं हम सोम बार महावरत की कता गाह करके सुनाते हैं हम गाता गाते हैं ओम नम हर्षिवार बोलों नम हर्षिवार साहुकार और उसकी पत्नी दोनों छट से कुद नहीं वाले होते हैं के तभी सेट का साला नीचे से आवाज लगाता है दीदी जी बहनोई जी आर्थि की थाली सजा कर ले आओ आपका पुत्र वधू को लेकर आया है यह सुनकर पती पत्नी दोनों चौँख जाते हैं भला ये कैसे संभव है भगवान शीव शंकर ने पुत्र की आयू मात्र बारा वर्ष की बताई थी और बारा वर्ष तो पूर्ण हो चुके हैं पत्नी दोनों उससे शपत खिला कर कहते हैं तुम सत्य बोल रहे हो ना तब उसने कहा यदि आपको विश्वास नहों तो चल के देख लो गाओं के बाहर बाग में डोली के साथ साथ हजारों दास दासियां और सुन के भंडार पढ़ाव डाल रखे हैं दोनों खुशी खुशी नीचे उतर कर आते हैं और पुत्र को देखने हैं तु बाग की तरफ दोड़े लग जाते हैं बतो दोड़ के दोनों वाग में पहुँचे रुका जहां डोला पुत्र वधु को देख के अपनी साहुकार बोला ये सब कृपा है भोले नात की गया हूं मैं ये जान बड़े दयालू बड़े क्रिपालू है शंकर भगवान पुत्र वधु को लेकर अपने घर में आते हैं पूरे साल खुश हाल मगन त्यों हार मनाते हैं सोमवार के व्रत की महिमा सबसे उत्तम है सोमवार के व्रत का फल सबसे सरवोतम है कथा लिखी सुख देब काला गा के सुनाते हैं हम सोमवार महबत की कथा गा करके सुनाते हैं हम गाता गाते हैं ओम नम हश्चिगाय, बोलों नम हश्चिगाय, ओम सो मेश्वराय, बोलों नम हश्चिगाय